माता रानी दोस्तों, मैं नीता neeta Vikram चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। माता रानी के नाम का जयकारा लगाएं, कमेंट सेक्शन में जय माता रानी, हर हर महादेव, ओम नमो नारायणाय अवश्य लिखिए। पूर्णमासी की व्रत की तरह आपकी सभी मनोकामनाएं अवश्य पूर्ण होंगी, जीवन में सुख सौभाग्य की वृद्धि होगी। आज हम जानने वाले हैं साल 2020 में भाद्रपद पूर्णमासी का व्रत किस दिन पे रखना है, इस दिन पे चंद्र को अर्घ आपको कब देना है एवं एक मुट्ठी चावल से ऐसा विशेष उपाय जिसके करने से आपके घर में धन धान्य माँ लक्ष्मी की कृपा बरसने लगेगी। दोस्तों, जो लोग अपने घर में सत्यनारायण की कथा करते हैं वह यह कथा किस दिन पे करेंगे एवं दान इत्यादि देते हैं वो कब देंगे ये भी मैं आपको बताऊंगी। साथ ही साथ पूर्णमासी के व्रत में जो भोलेनाथ माता पार्वती का पूजन करते हैं वह ये पूजन कब करेंगे ये भी मैं आपको बताने वाली हूँ। तो जल्दी से दोस्तों neeta Vikram चैनल सब्सक्राइब करिए, वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए, बाजू बनी हुई घंटी अथवा बेल के आइकन को प्रेस करिए। इससे आपको neeta Vikram चैनल के सभी वीडियो के नोटिफिकेशन मिलेंगे, व्रत त्योहार पूजा पाठ संबंधी सभी जानकारी निःशुल्क प्राप्त होंगी। आज के वीडियो को अपने घर परिवार मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप पे शेयर करिए, इससे आपको धर्म का लाभ होगा। दोस्तों, भाद्रपद मास की पूर्णमासी की तिथि कब से कब तक रहेगी पहले ये जान लेते हैं। पूर्णमासी की तिथि प्रारंभ होगी 1 सितंबर 2020 की तारीख में सुबह नौ बज के इकतालीस मिनट पे और इस तिथि की समाप्ति होगी 2 सितंबर 2020 की तारीख सुबह दस बज के तिरपन मिनट में। दोस्तों, पूर्णमासी के व्रत में चंद्र पूजन का विशेष महत्व होता है। पूर्णमासी की तिथि में चंद्र पूजन आप 1 सितंबर 2020 की तारीख को करेंगे, इसलिए जो लोग भी पूर्णमासी का व्रत रखते हैं वह 1 सितंबर 2020 की तारीख को ही इस व्रत को रखेंगे। लोग बाग अपने नियमानुसार अलग-अलग विधि से इस व्रत को करते हैं। कई लोग इस दिन पे सत्यनारायण भगवान की कथा करते हैं, कई लोग इस दिन पे भोलेनाथ माता पार्वती की कथा करते हैं और कई लोग इस दिन पे केवल चंद्र पूजन करके पूर्णमासी के व्रत का पूर्ण फल प्राप्त करते हैं। यह तीनों ही विधियां अपने आप में पूर्ण हैं। आप सभी इस किसी भी विधि से इस तरह से पूजन करते हुए पूर्णमासी का व्रत कर सकते हैं। पूर्णमासी के व्रत में केवल आपको नमक नहीं खाना चाहिए, मीठा भोजन करना चाहिए। एक समय में मीठा भोजन करें चंद्र दर्शन के पश्चात, और इस तरह से पूर्णमासी का व्रत करने से पूर्ण फलों की प्राप्ति होती है। ऐसा माना जाता है इस दिन पे चंद्रमा 16 कला युक्त होता है, परिपूर्ण होता है और इस चंद्र का पूजन करने से आपके जीवन में भी परिपूर्णता आती है। जो स्त्री अथवा पुरुष पूर्णमासी का व्रत रखते हैं उनके जीवन में कभी किसी चीज़ की कमी नहीं रहती। धन धान्य सुख सौभाग्य संतान आदि की प्राप्ति आपको हो जाती है। दोस्तों, इस वर्ष भाद्रपद पूर्णमासी के साथ ही साथ इस दिन पे अनंत का व्रत भी है, गणपति विसर्जन भी है, जिसके विषय में मैंने neeta Vikram चैनल पे पहले से वीडियो डाले हुए हैं, आप वो देख सकते हैं। आप सबको पता है प्रत्येक वर्ष में 12 पूर्णमासी आती है। पूर्णमासी के दिन का जो नक्षत्र होता है वही उस महीने का नाम होता है। परंतु दोस्तों साल 2020 में अधिक मास होने के कारण इस वर्ष कुल मिला के 13 पूर्णमासी के व्रत करे जाएंगे। इस महीने में अभी हम भाद्रपद नक्षत्र में हैं पूर्णमासी के दिन, इसलिए इस माह का नाम भाद्रपद है। इस दिन की पूर्णमासी का व्रत करने से भगवान श्री हरि विष्णु अत्यंत प्रसन्न होते हैं और शुभ फलों की प्राप्ति कराते हैं। जो लोग इस दिन पे सत्यदेव का पूजन करते हैं उन्हें अपने घर में सुबह के समय सत्यनारायण की कथा करनी चाहिए। केले का मंडप बना के वहाँ पे श्री हरि विष्णु भगवान का दूध, दही, घी, शक्कर, गंगा जल, रोली मोली इत्यादि से पूजन करें। उन्हें पीले रंग के पुष्प अर्पित करें। पीले रंग की मिठाई का आप उन्हें भोग चढ़ाएं, जिसमें कि तुलसी पत्र अवश्य होना चाहिए। इस प्रकार से विष्णु भगवान का नाम जपते हुए आपको विष्णु भगवान का पूजन करना है। परंतु जो लोग इस दिन पे भोलेनाथ माता पार्वती का पूजन करते हैं वह सुबह के समय नित्य कार्यों से निवृत्त हों, एक छोटी सी पूजा करें जहां भगवान के सामने खड़े होके उनके सामने संकल्प लें कि आज के दिन आपने उनकी पूजा के निमित्त इस व्रत को रखा है, कृपा करके वह आपका पूजन अर्चन ग्रहण करें। और शाम के समय यानी प्रदोष काल में 4 बजे पुनः स्नान करें, सफ़ेद या हल्के रंग के वस्त्र पहने, भोलेनाथ माता पार्वती का आप अभिषेक करें। दूध, दही, घी, शक्कर, शहद इत्यादि, गंगा जल, यह सभी चीज़ों से आपको भोलेनाथ माता पार्वती का अभिषेक करना चाहिए और पूजन करना चाहिए। हो सके तो एक कलश निर्मित कर लें, दीप कलश बना लें। एक लोटे में थोड़ा गंगा जल पानी डाल के आम के पत्ते, अशोक के पत्ते लगा के उसके ऊपर एक चावल से भरी हुई कटोरी रखें और उसमें दीपक रखें और कलश निर्मित करके पूजन करें। भोलेनाथ माता पार्वती पूजा से शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं। उन पे सफ़ेद रंग का चंदन, साबुत अक्षत, सफ़ेद रंग की मिठाई, सफ़ेद कनेर का फूल, इस तरह की चीज़ों से भोलेनाथ का पूजन करने से अत्यंत शीघ्र प्रसन्न होते हैं। आक के पत्र, बिल्व पत्र, शमी पत्र, यह सभी चीज़ें भगवान भोलेनाथ को शीघ्र प्रसन्न करती हैं। तो इस तरह से पूर्णमासी का व्रत करने से संतान सुख सौभाग्य की प्राप्ति होती है। ऐसा माना जाता है पूर्णमासी व्रत करने वाली स्त्रियां कभी भी वैधव्य को प्राप्त नहीं होती, उनका सदा सौभाग्य बना रहता है। इस व्रत को शुरू करने के लिए आप इसे मार्गशीर्ष के महीने से व्रत शुरू कर सकते हैं। यह सबसे उत्तम मास है, जबकि हमें पूर्णमासी का व्रत प्रारंभ करना चाहिए। दोस्तों, कभी भी भादों के महीने से पूर्णमासी व्रत प्रारंभ नहीं करा जाता। तो ये जो अभी पूर्णमासी आ रही है, इस दिन पे आप व्रत बिल्कुल भी ना प्रारंभ करें। भादो और पूस के महीने को पूर्णमासी व्रत प्रारंभ नहीं करे जाते हैं। मार्गशीर्ष यानी अगहन का महीना, माघ का महीना और वैशाख का महीना पूर्णमासी व्रत प्रारंभ करने के लिए श्रेष्ठ बताए गए हैं। तो इस तरह से पूर्णमासी का व्रत करना चाहिए। शाम के समय जब चंद्र उदय हो उसी समय एक लोटे में थोड़े से चावल, मिश्री, दूध, कच्चा दूध लेना चाहिए और गंगा जल तथा सादा जल डाल के चंद्रमा को अर्घ देना चाहिए। चंद्रमा की रोशनी में 10 से 15 मिनट खड़े होके आपको त्राटक करना चाहिए, यानी चंद्रमा को देखना चाहिए। ऐसा करने से चंद्रमा की जो कलाओं की ऊर्जा होती है वह आपको प्रदीप्त करती है। जीवन में इससे सुख सौभाग्य, मानसिक शांति प्राप्त होती है। इस प्रकार से चंद्र पूजन करें। इस दिन पे दोस्तों आपको दान पुण्य अवश्य करना चाहिए। जैसा कि मैंने आपको बताया, एक मुट्ठी चावल कम से कम आप लें और उसे भोलेनाथ माता पार्वती के निमित्त दान के लिए निकाल दें। साथ ही साथ हो सके तो थोड़ी शक्कर भी और दूध भी इसके साथ दान करें। अगर हो सके तो आप इस दिन पे खीर बना के गरीब लोगों को इसका दान करें। आपको शुभ फलों की प्राप्ति अति शीघ्र होगी। यदि यह संभव नहीं है तो कम से कम चावल, शक्कर, दूध इत्यादि का दान करने मात्र से भोलेनाथ, माँ पार्वती, श्री हरि विष्णु भगवान, सभी देवी देवता अति प्रसन्न होते हैं। चंद्रदेव की विशेष कृपा होती है इन चीज़ों का दान करने से। जिसका चंद्रमा अच्छा होता है उस पर कई बुरे ग्रहों का प्रभाव नहीं पड़ता, कुंडली के सभी ग्रह अच्छे फल देने लगते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से पूजन इत्यादि करके आपको इस दिन पे व्रत करना चाहिए। व्रत करने वाले स्त्री या पुरुष को इस दिन पे मीठा भोजन ही ग्रहण करना चाहिए। यदि आपसे नहीं बन पड़ता तो आप शाम में एक समय जबकि चंद्र उदय के बाद आप पूजन करें, तब आप जो भी भोजन करना चाहें वह कर सकते हैं। वैसे पूर्णमासी के व्रत में केवल मीठा भोजन एक समय ग्रहण करा जाता है। दिन में फल, दूध इत्यादि लेके इस व्रत को आप कर सकते हैं। अब मैं आपको दोस्तों अति सौभाग्यशाली मन आ, मन को सुख और शांति प्रदान करने वाली पूर्णमासी व्रत की यह कहानी सुना रही हूँ, जिसे स्वयं श्री कृष्ण भगवान ने अपनी माता से कहा था। इसे व्रत को करने से सभी स्त्रियों के जीवन में सुख सौभाग्य आता है। आप भी इस व्रत को मार्गशीर्ष अर्थात अघन के महीने से शुरू करके 32 पूर्णमासी का व्रत कर सकते हैं। जिस समय पे दोस्तों आप भोलेनाथ का पूजन करें, जितने पूर्णमासी के व्रत आपने पूर्ण करे हैं उतने ही आटे के दिए बनाएं। इस प्रकार से इस व्रत को करने से आपका व्रत शीघ्र ही फलित होगा।
एक समय पे श्री कृष्ण अपनी माता यशोदा से कहते हैं, इस भूमंडल पर अत्यंत प्रसिद्ध राजा चंद्रहास से पालित अनेक प्रकार के रत्नों से परिपूर्ण कतिका नाम की एक नगरी थी। वहाँ पर धनेश्वर नाम का ब्राह्मण था और उसकी स्त्री अति सुशील रूपवती थी। दोनों ही उस नगरी में बड़े प्रेम के साथ रहते थे। घर में धन धान्य आदि की कोई कमी नहीं थी। उसको एक बड़ा दुख था कि उसके कोई संतान नहीं थी। इस दुख से वह अत्यंत दुखी रहते थे। एक समय एक बड़ा तपस्वी योगी उस नगरी में आया। वह योगी उस ब्राह्मण के घर को छोड़कर अन्य सभी घरों से भिक्षा लेकर भोजन किया करता था। रूपवती की से वह भिक्षा नहीं लिया करता था। उस दिन योगी ने रूपवती से जब भिक्षा नहीं ली, तब उस धनेश्वर ने उसे छुप के देख लिया। अपनी भिक्षा का अनादर होते हुए देख वह बहुत ही दुखी हुआ। जब वह योगी महात्मा एक तालाब के किनारे बैठ के भिक्षा के द्वारा पाया हुआ अन्न ग्रहण कर रहे थे, उस समय धनेश्वर उनके पास गया, बोला, हे महात्मा, आप सभी घरों से भिक्षा लेते हैं, परंतु मेरे घर की भिक्षा कभी नहीं लेते। इसका क्या कारण है? योगी कहने लगा, जिनकी संतान नहीं होती उनका अन्न कभी ग्रहण नहीं करना चाहिए। उस अन्न को ग्रहण करने से आपके पुण्य कर्मों का क्षय हो जाता है, वह अन्न आपको पतित बना देता है, इसलिए मैं आपके घर से कभी भिक्षा ग्रहण नहीं करता हूँ। धनेश्वर यह सब सुनकर अपने मन में बहुत ही दुखी हुआ। हाथ जोड़कर योगी जी के पैरों में गिर पड़ा और प्रार्थना करने लगा, हे महाराज, यदि आपको के पास ऐसा कोई उपाय है जिससे मुझे संतान की प्राप्ति हो, कृपा करके मुझे बताइए। धन के अभाव मेरे घर में नहीं है, परंतु मेरे यहाँ संतान नहीं है, इसलिए मैं बहुत ही दुखी हूँ। यह सुनकर योगी कहने लगे, हे ब्राह्मण, तुम माँ चंडी की आराधना करो। घर आकर अपनी स्त्री के से सब वृत्तांत उसने कहा और स्वयं तप के लिए वन को चला गया। वन में जाकर उसने माँ चंडी की उपासना की, उपवास किया। चंडी ने सोलहवें दिन उन्हें स्वप्न में प्रसन्न होकर दर्शन दिए, कहा, हे धनेश्वर, जा, तुझे संतान की प्राप्ति होगी, परंतु वह सोलह वर्ष की आयु में ही मृत्यु को प्राप्त हो जाएगी। यदि तुम दोनों स्त्री पुरुष बत्तीस पूर्णमासी का व्रत विधि पूर्वक करोगे तो वह दीर्घायु होगी। जितनी तुम्हारी सामर्थ्य हो उतने आटे के दिए बनाना, भगवान शिव का पूजन करना, परंतु पूर्णमासी के दिन बत्तीस हो जाने चाहिए। प्रातः काल होने पर इस स्थान के समीप तुम्हें एक आम का वृक्ष दिखाई देगा, उस पर चढ़कर तुम फल तोड़ लेना और घर जाना। अपनी स्त्री को सब वृत्तांत कहना। ऋतु स्नान करने के बाद स्वच्छ होकर श्री शंकर जी का ध्यान कर कर वह उस फल को खा लेगी, तब शंकर भगवान की कृपा से उसको गर्भ हो जाएगा। और ब्राह्मण प्रातःकाल उठा, उसने उस स्थान के समीप एक आम का वृक्ष देखा, उस पर चढ़कर फल तोड़ने की वह चेष्टा करने लगा, परंतु कई बार प्रयत्न करने के बाद भी वह जब फल नहीं तोड़ पाया तो उसने श्री गणपति भगवान विघ्न विनाशक गणपति जी की वंदना की। हे दे, हे विघ्न नाशक गणपति भगवान, मेरे इस कार्य को सफल करें। दुष्टों का नाश करने वाले, रिद्धि सिद्धि देने वाले, कृपा कर पे मुझे, मुझ पे कृपा करें और इतना बल दे दें कि मैं अपनी मनोकामना को पूर्ण कर सकूं। इस प्रकार गणेश जी ने उसकी प्रार्थना को सुना और धनेश्वर वृक्ष पे चढ़ गया। वह अति सुंदर ही आम का फल देखा। उसने सोचा, जो वरदान के स्वरूप में फल मुझे प्राप्त हुआ है वह यही फल है। धनेश्वर वह फल लेकर अपने घर को चला गया। अपनी स्त्री से उसने सब वृत्तांत बताया। स्त्री ने उसी प्रकार उस फल को खाया और वह गर्भवती हो गई। देवी माँ की असीम कृपा से एक सुंदर पुत्र उत्पन्न हुआ जिसका नाम देवी दास रखा गया। माता पिता के हर्ष का और शोक का ठिकाना नहीं था। बालक शुक्ल पक्ष के चंद्रमा की भांति अपने पिता के घर में बड़ा होने लगा। भवानी की कृपा से बालक बहुत सुंदर, सुशील, विद्या पढ़ने वाला, बहुत निपुण हो गया। दुर्गा जी की आज्ञा अनुसार उसकी माता ने बत्तीस पूर्णमासी के व्रत रखे, जिससे उस पुत्र की आयु बढ़ी और वह दीर्घ आयु हो जाए। सोलहवां वर्ष लगते ही देवीदास को चिंता होने लगी। उसने अपने मन में विचार किया, यदि यहाँ कोई दुर्घटना हो जाएगी तो वह कैसे सहन करेगा। और इस प्रकार विचार करके उसने देवीदास के मामा को बुलवाया। कहा, हमारी इच्छा है देवीदास एक वर्ष तक काशी में रहकर विद्या अध्ययन करे, उसको कभी अकेला मत छोड़ना, इसके लिए तुम साथ चले जाओ। एक वर्ष के पश्चात इसे घर ले आना। सब प्रबंध करके माता पिता ने उसे काशी जाने के लिए देवीदास के साथ भेज दिया। अब मामा और भांजा दोनों अपने घर से निकले। धनेश्वर ने अपनी पत्नी के साथ पुत्र की मंगल कामना हेतु भगवती दुर्गा से प्रार्थना करी और पूर्णमासी के व्रत करना आरंभ कर दिया। सब प्रकार से उन्होंने माँ भगवती को प्रसन्न करा। बत्तीस पूर्णमासी के व्रत को पूर्ण किया। कुछ समय पश्चात एक दिन वह दोनों मामा भांजे मार्ग में रात्रि बिताने के लिए एक गांव में धर्मशाला में ठहरे। उस गांव में एक ब्राह्मण की अति अत्यंत सुंदर सुंदर विदुषी गुणवती कन्या का विवाह होने वाला था। वहाँ पे वर की बारात ठहरी हुई थी और संयोगवश देवीदास भी वहीं पे ठहरा था। कन्या के सभी शुभ संस्कार हो गए थे, तेल चढ़ा था, मंडप लगा हुआ था। उसी समय वर की तबीयत अचानक खराब हो गई। वर के पिता ने अपने घर के लोगों के साथ परामर्श किया और उन्होंने देवीदास को देखा तो सोचा, मेरे बेटे के समान यही यह भी बहुत ही सुंदर और देखने में बिल्कुल वैसा ही है, क्यों ना मैं इस समय लग्न में इसे बैठा दूं और उसके बाद विदा मैं अपने लड़के के साथ करा लूँगा। ऐसा सोचकर उसने देवीदास के मामा से बात करी। देवीदास के मामा ने कहा, ठीक है, यदि तुम चाहो तो मेरे भांजे को ले जाओ, पर कन्यादान के समय वर को जो भी सामान मिलेगा वह सब तुम्हें मुझे देना होगा। भांजा बारात में दूल्हा बनकर चला गया। यह बात वर के पिता ने स्वीकार कर ली और रात्रि में उन दोनों का विवाह संपन्न हुआ। पर वह बहुत ही असमंजस में पड़ा हुआ था। पत्नी के साथ भोजन भी न कर, कर सका। अपने मन में यही सोच रहा था, न जाने यह किसकी स्त्री होगी। वह एकांत में इसी सोच में बैठा हुआ आंखों से आंसू निकाल रहा था। तब वधू ने पूछा, आप इतने उदास और दुखी क्यों हो रहे हैं? तब उसने सभी बातें जो वर के पिता और मामा के बीच में हुई थी उस लड़की को बता दी। तब वह कन्या कहने लगी, यह तो ब्रह्म विवाह के विपरीत है, ऐसा कैसे हो सकता है?
देव ब्राह्मण अग्नि के सामने मैंने आपको अपना पति बनाया है, आप ही मेरे पति रहेंगे, मैं आपकी पत्नी रहूँगी, किसी अन्य की कदापि नहीं हो सकती। तब देवी दास ने कहा, ऐसा मत करिए, मेरी आयु बहुत ही कम है, मेरे बाद आपकी क्या गति होगी इस पे आप थोड़ा विचार करिए। परंतु वह बहुत ही दृढ़ निश्चय वाली स्त्री थी। उसने कहा, जो आपकी गति होगी वही मेरी होगी, आप उठिए, भोजन करिए, आप निश्चय ही भूखे होंगे। इसके बाद देवीदास पत्नी ने भोजन करा और प्रातःकाल जब चार बजे तब देवीदास अपनी पत्नी को तीन नगों से जड़ी हुई अंगूठी दी और बोला, इसे तुम संभाल के एक संकेत के रूप में रखो, यदि मुझे कुछ हो जाएगा तो तुम यहाँ पे एक पुष्प वाटिका लगाना जिसमें सुगंधों वाले पुष्प खिलें। यदि मैं किसी दिन अपने प्राण त्याग दूंगा तो वह सभी पुष्प निर्जीव हो जाएंगे, मुरझा जाएंगे और सूख जाएंगे। तुम समझ लेना कि ज़रूर मेरा अंत समय हो गया है। इस ऐसा कहकर देवीदास वहाँ से चला गया। प्रातःकाल होने पर बाजे गाजे के साथ बारात वहाँ आई और जब वह विदाई का कार्य करा रहे थे तो कन्या ने कहा, यह जो लड़का है यह मेरा पति नहीं है, आप इससे पूछिए रात में शादी के समय इन्हें कौन-कौन से सामान आपने कन्यादान में भेंट करे हैं। इस पर वह लड़का एकदम चुप खड़ा रहा और वहाँ के सभी लोग समझ गए, अवश्य ही यह वर नहीं है, यह कोई और है। इस प्रकार से लड़की के पिता ने उन लोगों को वहाँ से जाने के लिए कहा। बारात अपना सा मुंह लेकर वहाँ से चली गई और अपमानित हो गई। भगवान श्री कृष्ण बोले, हे माता, इस प्रकार देवीदास काशी विद्या अध्ययन के लिए गया। जब कुछ समय बीता, काल से प्रेरित होकर एक सांप उसको डसने के लिए वहाँ आया। वह बहुत ही विषैला सांप था जिसके कारण पूरा कक्ष विष के कारण विषैला हो गया था, परंतु व्रतराज के प्रभाव से वह उसको काट ना पाया, क्योंकि पहले से ही उसकी माँ ने बत्तीस पूर्णमासी के व्रत करे हुए थे। और इसके बाद दोपहर के समय स्वयं वहाँ काल आया, उसके शरीर पर पड़ा और भगवान की कृपा से उसी समय माँ पार्वती और शंकर जी वहाँ पे आ गए। उसको मूर्छित दशा में देख पार्वती जी ने बोला, शिव जी से प्रार्थना करी, हे महाराज, इस बालक की माता बत्तीस पूर्णमासी के व्रत कर रही है, जिसके प्रभाव से हे भगवान आप इसको प्राण दान दे दीजिए। भवानी के ऐसा कहने पे भक्त वत्सल भगवान शिव ने उसको प्राणों का दान दे दिया और व्रत के प्रभाव से ही काल मृत्यु को उसको छोड़ देना पड़ा। वह स्वस्थ होकर बैठ गया। उधर उसकी स्त्री ने जब देखा कि उस पुष्प वाटिका के कोई भी पुष्प सूख नहीं रहे हैं, वह समझ गई अवश्य ही मेरे प्राणनाथ जीवित हैं और अपने पिता से विनती करने लगी कि कृपा करके आप मेरे पति को ढूंढ लाइए। और सोलहवां वर्ष व्यतीत हो गया। देवी दास भी अपने मामा के साथ काशी से चल दिया। इधर उसके ससुर उसे ढूंढने निकले, अपने घर से जाने ही वाले थे, तभी दोनों मामा भांजे वहां आ पहुंचे। उन्हें आया देखकर उसके ससुर को बड़ी प्रसन्नता हुई। उन्होंने उन्हें अपने घर में बुलाया, उनका मान सम्मान करा और सभी चीज़ें उनको विवाह के दान स्वरूप दी। और कन्या ने जब यह देखा कि यह मेरे पति हैं और उसे उसने पहचान लिया तदुपरांत गांव के सभी लोग वहां आए और उन्होंने खूब आनंद मनाया। कुछ दिन बाद देवीदास ने अपने पत्नी और मामा ससुर से कहा कि अब उन्हें अपने घर जाना है। तब उसके ससुर ने उन्हें बहुत सा दान दहेज दे के उनके घर की तरफ प्रस्थान करवाया। जब वह गांव के निकट आए, कई लोगों ने देवीदास को देखा और उसके माता-पिता को जाकर बताया, तुम्हारा पुत्र देवीदास अपनी पत्नी और मामा के साथ आ रहा है। यह समाचार सुनकर उन्हें विश्वास नहीं हुआ, किंतु जब और लोगों ने इस बात का समर्थन किया उन्हें बहुत आश्चर्य हुआ। देवीदास को आने की खबर सुनकर उसके माता और पिता ने घर को बहुत सुंदर सजाया और अपने पुत्र और पुत्र वधू को घर में बहुत ही अच्छे से उन्होंने निमंत्रित करा, उन्हें अपने गले से लगाया। सभी लोगों की आंखों से प्रेम की अश्रुधाराएं बहने लगीं। इस खुशी के अवसर पर धनेश्वर ने बहुत से ब्राह्मणों को दान दक्षिणा देकर प्रसन्न किया। श्री कृष्ण जी कहने लगे, इस प्रकार धनेश्वर ने बत्तीस पूर्णमासी के व्रत के प्रभाव से पुत्रवान हो गया। जो भी स्त्रियां इस व्रत को करती हैं वह जन्म जन्मांतर तक वैधव्य का दुख नहीं भोगती, सदैव सौभाग्यवती रहती हैं। ऐसा मेरा वचन है, इसमें कोई संदेह नहीं मानना चाहिए। यह व्रत पुत्र पौत्र देने वाला है, संपूर्ण मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाला है। जय बोलिए भोलेनाथ, माँ पार्वती की जय। जय बोलिए श्री हरि विष्णु भगवान, माता रानी की जय। तो दोस्तों, इस प्रकार से सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाले पूर्णमासी के व्रत के दिन पूजन अर्चन करें और एक मुट्ठी चावल ज़रूर किसी ना किसी गरीब को दान दे दें। ऐसा करने से आपके जीवन में सदैव सौभाग्य, धन, यश, मान सम्मान बना रहेगा। आज का वीडियो यदि पसंद आया है तो इसे लाइक करें, फैमिली फ्रेंड्स में सबके साथ अवश्य शेयर करें। अगली बार एक नया वीडियो लेके आपसे जल्दी ही मिलूंगी। दोस्तों, अब कल से पितृपक्ष भी शुरू हो रहा है, जिसके विषय में मैंने आपको जानकारी दी है कि किस दिन पे किस पितृ का श्राद्ध करना है। यदि आपको नहीं पता तो neeta Vikram पितृपक्ष 2020 का वीडियो, 2020 का वीडियो आप सर्च करके देख सकते हैं। साथ ही साथ neeta Vikram फैमिली चैनल पे ज़रूर जाइए, विजिट करिए, देखिए वहाँ पे घर गृहस्थी से जुड़े हुए बेहतरीन टिप्स जो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। अगली बार एक नया वीडियो लेके आपसे जल्दी मिलूंगी। तब तक के लिए नमस्ते, जय माता रानी दोस्तों।